हलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सबका मेरे चैनल स्टार हॉलिस्टिक हीलिंग 111 में मैं हूं आनिका जैन 35 टेरो काडिडा रेकी एंड क्रिस्टल ग्रांड मास्टर आज में लेकर आई हूं जिबू सिंबॉल पद्दती जिबू सिंबॉल के द्वारा किस तरह हम अपनी अबंडन्स को अट्रेक्ट कर सकते हैं यह हम जानेंगे आज के इस एक सिंबॉल से गाइज फ्राचीन चिकिस का भाशा है जो की सिंबॉल के द्वारा हमारी लाइक में आई है और 88 सिंबॉल इसमें होते हैं जिसके हर सिंबॉल के अलग-अलग उदेश्यें हैं अलग- तरीके से वो काम करते हैं आज का जो सिंबॉल में लेकर आई हूँ उससे मैं बताऊंगी कि किस तरह आप अपनी लाइप में अबंडन्स को अट्रेक्ट कर सकते हो ये हमारे conscious mind को सब पता होता है कि क्या हमारी लाइप में चल रहा है हमें किस तरह आगे बढ़ना है कैसे हमें अपनी करियर में अपनी जॉब में कैसे आगे मतलब तरक्की करनी है लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी हम ठक जाते है रूच मरा की जिंदगी से हमें लगता है कि लाइप आसान नहीं है लेकिन जो हीलिंग पदतियां आज कर चल रही है उसके थुरू हम अपनी जिंदगी को आसान बना सकते है और जो पदतिया आज में लेकर आई हो जीबू सिंबॉल वो तो बहुत ही आसान है सिर्फ एक सिंबॉल को ड्रॉ करके आप अपनी लाइफ में जितना चाहें उतना अबंडन्स अट्रेक्ट कर सकते है तो गाइज लेट्स स्टार्ट मैजिक बिगिन नाओ जो सिंबॉल आज में लेकर आई हो गाइज वो ग्रीन कलर के पैन से आपको ड्रॉ करना है मैं आपको बताऊंगे कि किस तरह ड्रॉ करना है और क्या सिंबॉल है पहले मैं बता देती हूँ कि सिंबॉल को किस तरह आप यूज़ कर सकते है इस सिंबॉल को आपको ग्रीन कलर पैन से ड्रॉ करना है आप अपने हाथ पे ड्रॉ कर सकते है प्लस आप किसी पेपर पे ड्रॉ करके और उसको अपने wallet में रख सकते हैं, अपने office की wall पे लगा सकते हैं, अपने घर की wall पे लगा सकते हैं, अपनी table पे रख सकते हैं, या फिर आप उसे कहीं पर भी जहां आपको पूरा time आप उसे देख सकें, पूरा time इट मिन्स ज्यादा से ज्यादा समय आप उसे देख सकें, और अपने उस सिंबोल को बना कर भा आ रख सकते हैं. मोबायल में आप उसको फोटो लेकर और स्क्रीन सेवर पे लगा सकते हैं आप वाट्सप वाल पेपर पे लगा सकते हैं. ताकि आप उसे बार-बार देख सकें आप अपने पानी की बॉटल पे द्रॉब कर सकते हैं ताकि आपका पानी चार्ज होता रहा रहे 24 hearts continuously ताकि उस पानी को पीने से हीलिंग हो जाती है हमारी conscious mind की हीलिंग हो जाती है हमारे जो negative wipes होते हैं और हमारा जो ओरा होता है वो चार्ज हो जाता है अबंडन्स के लिए क्योंकि हम उसी का ही symbol ड्रो कर रहे हैं हम किसी भी candle पे वो symbol बना सकते हैं और उस candle को burn कर सकते हैं उसका specific day होता है जो मैं बताऊंगे कि किस day पे कौन से candle कर आपको burn करनी है और हम हवा में बना सकते हैं अपने हाथ के through finger से draw करके और हवा में बना सकते हैं जब भी चाहे हमारे office में बना सकते हैं हमारे घर में हमारे room में hall में कहीं पे भी आप उसको draw कर सकते हैं हवा में और feel कर सकते हैं कि घर के vibrations में abundance आ रही है आप attract कर रहे हो आपका घर का जो घर के जो vibration से आपके office के जो vibration से वो attract कर रहे है abundance को तो इस तरह आप सिर्फ एक symbol बना कर और आप अपनी life में abundance को बुला सकते हैं बहुत ही आसानी से आप अपनी body पे भी इसको draw कर सकते हैं सिर्व आप बैठे हैं और आपकी body पे आपने awards करना है तो उस तरह भी आप इसको draw कर सकते हैं और candle पे हो गया है, bottle पे हो गया है हवा में शरीर पर कहीं पर भी हम उसको use कर सकते हैं सबसे पहले कुछ पॉइंट से जो मैं आपको बताना चाहूंगे कि कोई भी ऐसी पद्दती को यूज करने के लिए सबसे पहले विश्वास की बहुत ज़रुत है हमें 100% ट्रस्ट होना चाहिए कि जो सिंबॉल में बना रही हूँ या बना रहा हूँ वो मुझे 100% रिजर्ट देगा या फिर दे रहा है तब ही जब हम इतने confidence के साथ और इतनी ट्रस्ट के साथ जब हम किसी सिंबॉल को बनाते हैं तब ही हमें रिजर्ट मिल पाते हैं और सबसे पहले फर्स पॉंट यह था सेकंड पॉंट यह है कि खुछ से प्यार करना बहुत ज़रूरी है जब हमारा और नेगेटिव है और हम सिंबॉल कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि मेरी लाइफ में क्या आये जा रहा है तो कभी कभी पॉसिबल नहीं हो पाता है या कि कुछ लेट हो जाता है तो लेट होता है तो लोगों को लगता है कि यह मैंने इतने टाइम्स तक किया लेकिन मेरी मेरे साथ तो कुछ हो नहीं रहा है तो कुछ ऐसे मित की वज़े से कई लोग यह कर ही नहीं पाते हैं इनको यूज़ ही नहीं कर पाते हैं तो सबसे पहले जरूरी है खुछ से प्यार करना जब भी आप ऐसी कोई पद्दति को यूज़ करते हैं कोई भी Healing Session आप ले रहा होते हैं रेकी सिख रहा होते हैं तो सबसे पहले जरूरी है कि कुछ दिन कुछ सीखने के पहले कुछ दिन आप अपने उपर बार करें मिरर हीलिंग करें सुबह उठते से ही सबसे पहले त्री टाइमस अपने आपको काओ I love myself I love myself I love myself जब आप खुद से प्यार करने लगते हैं तो आपका औरा आपका ओरा सबसे पहले आप love healing करेंगे जब खुद से प्यार करने लगेंगे आपका औरा आटोमेटिक लिए ही चार्ज होने लगेगा Second होता है कुछ दिनों के लिए दो या तीन दिन के लिए salt water से स्नान करना यह बहुत ही easy तरीका है इससे आपका औरा पॉजिटिव हो जाता है negativity जो होती है वो release हो जाती है water के साथ ही और आपका औरा पॉजिटिव हो जाता है और उसके बाद जब आप ऐसी कुए भी पद्दती को यूज़ करते हैं तो वो बहुत चल्दी आपकी life में changes दिखाने लगती है आपकी wishes पूरी होने लगती है आप heal होने लगते हो आपका mind positive होने लगता है तो guys ये तीनों चीज़े जरूर करें ये symbol यूज़ करने से पहले भी आपको mirror healing करनी है और salt water स्नान करना है और उसके बाद ही आपको ये symbol यूज़ करना है let's start कि हमें symbol कैसे बनाना है ठीके guys तो हम देखते हैं कि हमें वो symbol किस तरह बनाना है green color का pen आप लेंगे एक थोड़ा थिक paper आप ले लेंगे ताकि वो फटे नहीं और उस symbol को आप draw करेंगे 1, 2, 3 आप एक copy लेकर रोज 21 times भी आप इसको draw कर सकते हैं आप इसको इस तरह कट करके और अपने wallet में रख सकते हैं आप इसको office के table पे लगा सकते हैं 21 times daily आप इसको अपनी एक book में बना कर और एक habit के रूप में 21 days तक आप कर सकते हैं ताकि आप healing कर सके अपनी abundance के लिए और इसको आप air में बना सकते हैं तो guys ये था हमारा symbol इसे हमें इसी तरह draw करना है मैं एक बाद फिर से दिखाऊंगी pen को सिर्फ last में इस three dots के लिए उठाना है और इसको continue draw करना है आपकी कोई भी query हो तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं और ये पूरा एक कोर्स है जीबू सिंबॉल वरक्शॉप जिसमें 88 सिंबॉल्स रहते हैं और इसका जो basic कोर्स है उसमें 50 सिंबॉल्स भी रहते हैं आप अपने daily life में बहुत सारी चीजों में changes लाने के लिए अपने relationship issues अपने workplace पे अपनी personal life में किसी भी तरह का change आप चाते हैं तो उसके according up symbol को use कर सकते हैं अपनी life में ये बहुत ही आसान पद्दती है और इससे बहुत ही जल्दी हम अपनी life में changes देखने लगते हैं तो guys आपको video कैसी लगी please like share and subscribe and इसको जरूर आप अपनी life में use करके देखे thank you so much